हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रशांत शर्मा, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel yoga with Prashant पर। फ्रेंड्स, आज हम एक आसन सीखेंगे जिसका नाम है Utkatasana. Utkatasana संस्कृत भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, उत यानी कि उठा हुआ और कट यानी कि कमर का भाग या फिर कुल्लों का भाग। तो फ्रेंड्स, इस आसन के अंदर हमारे कुल्लों का भाग उठा हुआ दिखाई देता है, इसलिए इसको Utkatasana कहा जाता है। फ्रेंड्स, इंग्लिश में इसको Chair Pose भी कहा जाता है क्योंकि इसमें हमारे शरीर की स्थिति बिल्कुल कुर्सी के समान दिखाई देती है। तो आइए इसका अभ्यास करते हैं। इसको करने के लिए सबसे पहले आपको सीधे खड़े हो जाना है। उसके बाद अपने हाथों को बगल में रखेंगे और धीरे-धीरे श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर लेकर आना है। सामने की तरफ हाथों को रखना है। हमारी हथेलियां नीचे की ओर रहेंगी, आपको ध्यान रखना है और ध्यान रहे कोहनियाँ मुड़ी हुई ना हो। इसके बाद धीरे-धीरे श्वास को छोड़ते हुए घुटनों को मोड़ते हुए नीचे की ओर जाएंगे। धीरे-धीरे आपको नीचे की ओर बैठना है और इस प्रकार से आप ऐसे बैठ जाएंगे जैसे आप कुर्सी पे बैठे हो। कुछ समय ऐसे ही रुकने के बाद आप धीरे-धीरे श्वास भरते हुए ऊपर आएंगे और सीधे सामान्य स्थिति में आ जाएंगे। इसके बाद धीरे-धीरे हाथों को नीचे लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से इसका एक चक्कर पूरा होता है और आप इसको कर सकते हैं और धीरे-धीरे इसका समय आप बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें स्टार्टिंग में आपको दो से तीन बार इसको करना है और जैसे-जैसे आप अभ्यस्त हो जाएं तो इसका समय आप बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से इस आसन का अभ्यास आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जान लेते हैं अब इसके कुछ लाभ। सबसे पहले बात करते हैं, यह आसन हमारी लोअर बैक को स्ट्रॉन्ग करता है। इसके साथ हमारी हिप की स्ट्रेचिंग होती है जिससे कि हमारे हिप आकार में आ जाते हैं और मजबूत होते हैं। हमारी चेस्ट को भी यह मजबूत करने में आसन कारगर माना गया है जिससे कि चेस्ट की मांसपेशियां स्ट्रॉन्ग होती है और हम अच्छी चेस्ट वाले बन जाते हैं। इसके साथ साथ यह हमारी स्थिरता को भी कायम करता है। हमारी मानसिक और शारीरिक संतुलन को बनाने के लिए इस आसन का अहम रोल है। इसके बाद बात करते हैं, इस आसन के द्वारा हमारी पेट की मसाज होती है जिससे कि हमारे ऑर्गन्स अच्छे से कार्य करते हैं और हमारी पेट की चर्बी को भी यह आसन ख़त्म कर देता है क्योंकि इससे हमारी पेट की पूर्ण रूप से स्ट्रेचिंग होती है जिससे फैट कम हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं, यह आसन हमारी जांघ की चर्बी को भी ख़त्म करता है और जांघ की मांसपेशियों को स्ट्रॉन्ग करता है। इसके बाद बात करते हैं, यह आसन हमारे हार्ट को और डायाफ्राम को स्टिमुलेट करता है, जिससे कि वह मजबूत होते हैं, सक्रिय होते हैं। इसके बाद यह आसन हमारे इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। जैसे कि आपको पता ही है, आजकल कोरोना वायरस बहुत ही भयंकर बीमारी फैली हुई है, जिसमें कि इम्यून सिस्टम का मजबूत होना बहुत ही ज़रूरी है। तो यह आसन हमारे इम्यून सिस्टम को, रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत कर देता है, जिससे हमारा शरीर रोगों से लड़ने के काबिल हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं, इस आसन के द्वारा हमारे घुटने इतने मजबूत हो जाते हैं कि हम कोई भी कार्य अच्छे से कर सकते हैं और चल फिर सकते हैं। तो, तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप इसके लाभों को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन कुछ सावधानियों को ध्यान में रखते हुए, जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं, इस आसन को करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपका बीपी लो ना हो, क्योंकि बीपी लो में इसको अगर कर लिया तो आपका बीपी लो और भी ज़्यादा हो सकता है और आपको समस्या बढ़ सकती है। इसके साथ साथ जिनके घुटनों में दर्द है या फिर जिनको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, जोड़ों में दर्द है, उनको इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ जिनको ligaments की प्रॉब्लम है, ligaments क्षतिग्रस्त है या फिर उनमें कोई प्रॉब्लम है, तो उनको इसका अभ्यास रोक देना चाहिए। इसके साथ साथ जिनको हेडेक है यानी कि सिर में दर्द है, तो उनको भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ जिनके टखनों में दर्द है उनको भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। और लोअर बैक में ज़्यादा इंजरी है, ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो भी चिकित्सक के सलाह के अनुसार ही इसका अभ्यास करें। तो इस प्रकार से आप इसको कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं और हमारी नई नई वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।